Good morning students, I am Yashbeer Kashyap. Today we will discuss chapter 5 of geography of class 8. Chapter name is Industries. Chapter name is Industries. तो स्टूडेंट्स इस चैप्टर में हम इंडस्ट्रीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। What is industry, industry क्या होती है, ठीक है, एंड इट्स टाइप्स, और इसके क्या-क्या टाइप्स होते हैं, कितने टाइप्स की होती है, कौन-कौन से बेस्ड पर, uh, होती है ये, ठीक है। तो इस सब के बारे में इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Have you ever given a thought to the fact that the notebook you use for writing has come to you after a long process of manufacturing? देखिए, इसमें बताया गया कि क्या कभी आपने ये सोचा है कि आप जो मतलब पेपर का यूज़ करते हैं, नोटबुक का यूज़ करते हैं, वो किस तरह से, कौन सी प्रोसेस से उसका मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है, किस तरह से उसका प्रोडक्शन किया जाता है और कैसे मतलब उसको हम यूज़ में लेते हैं, ठीक है। तो it was, it started its life as part of a tree. तो ये इसकी जो प्रोसेस होती है, तो ये आपकी मतलब, अ, ट्री के एक पार्ट से इसकी लाइफ स्टार्ट होती है। मीन्स जैसे जो पेपर बनाया जाता है वो मतलब किसी ट्री के एक पार्ट से बनाया जाता है और वहीं से उसका बनना स्टार्ट होता है, ठीक है। It was cut down and transported to the pulp mill. और ये जो ट्री होते हैं, पेड़ होते हैं, इनको कट डाउन किया जाता है एंड ट्रांसपोर्टेड, और इनको ट्रांसपोर्ट के द्वारा ले जाया जाता है पल्प मिल। जो पल्प मिल होती है जिसमें पेपर बनाया जाता है एक तरह से, जिसमें मतलब, अ, वुड को गलाकर और उससे मतलब पल्प बनाया जाता है, और उस पल्प से क्या होता है, उस मिल में <clears throat> paper, अ, का प्रोडक्शन किया जाता है, ठीक है। तो there, uh, the wood of the tree was processed and converted into wood pulp, ठीक है। तो यहाँ पर जो वुड होती है, जो पेड़ों की जो वुड होती है, लकड़ी होती है, उसको क्या किया जाता है, एक प्रोसेस के द्वारा उसको कन्वर्ट किया जाता है किसमें, वुड पल्प में, ठीक है। वुड पल्प मीन्स उसको मतलब लकड़ी को जैसे एक तरह से बहुत सॉफ्ट बनाकर उसको मतलब गलाकर किसी तरह से उससे पल्प तैयार किया जाता है, ठीक है। और उस पल्प से ही क्या होता है, the wood pulp was mixed with chemicals, और जो वुड पल्प होता है उसमें बहुत सारे केमिकल्स मिक्स किए जाते हैं and finally change into paper by machines. और लास्ट में क्या होता है कि उसको मशीन के द्वारा पेपर में चेंज कर दिया जाता है, यानी कि उससे पेपर तैयार किया जाता है, ठीक है। This paper found its way to the press where ink made from chemicals was used to print the lines on the pages. और जब ये वाइट पेपर बन जाता है तो इसके बाद इसमें एक तरह से जो इंक इसकी लाइनिंग के लिए जो इंक होती है उसमें भी मतलब केमिकल्स मिक्स किए जाते हैं, ठीक है। और उस, उससे क्या होता है कि जो एक तरह से लाइन प्रिंट हो जाती है पेजेस पर, ठीक। और इस तरह से क्या होता है कि वो पेजेस तैयार हो जाते हैं, ठीक है। The pages were then wound in in the form of a notebook. और इन पेजेस को जब अलग अलग पेजेस होते हैं तो इन सभी पेजेस को एक मतलब बाइंडिंग कर दी जाती है, एक तरह से इनको इकट्ठा करके पंच कर दिया जाता है, ठीक है। और इस तरह से ये एक नोटबुक बन जाता है, ठीक है। इसके बाद क्या होता है कि packed and sent to the market. और इसके बाद जब नोटबुक तैयार हो जाता है हमारा तो इसको पैक किया जाता है, ठीक है, इसकी पैकिंग की जाती है। और पैकिंग करने के बाद क्या होता है कि इसको मार्केट में सेल करने के लिए सेंड कर दिया जाता है, भेज दिया जाता है, ठीक है। और मार्केट में ये जाकर सेल हो जाता है। फाइनली क्या होता है, it reached your hands. और लास्ट में क्या होता है, ये हमारे हाथों तक नोटबुक पहुंचता है। तो इस तरह से मतलब जो पेपर तैयार किया जाता है वो क्या होता है कि एक प्रोसेस के द्वारा तैयार किया जाता है, इंडस्ट्री में तैयार किया जाता है, ठीक है। और उसके लिए जो रॉ मटेरियल होता है वो किससे बनता है हमारा, वुड से, जो ट्रीज होते हैं उनकी जो वुड होती है उससे वो तैयार किया जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है हमारा सेकेंडरी एक्टिविटीज़। देखिए सेकेंडरी एक्टिविटीज़ क्या होती है, सेकेंडरी एक्टिविटीज़ एंड मैन्युफैक्चरिंग। देखिए जो प्राइमरी एक्टिविटीज़ होती हैं वो हमारी क्या होती है, जो हमारे नेचुरल रॉ मटेरियल्स होते हैं, ठीक है, उनका जो मतलब एक तरह से प्रोडक्शन किया जाता है रॉ मटेरियल्स का, वो हमारी प्राइमरी एक्टिविटीज़ के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। और सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में क्या होता है, हमारी मैन्युफैक्चरिंग आती है, ठीक। मैन्युफैक्चरिंग में क्या होता है, change raw materials into products of more value to people, ठीक है। जो रॉ मटेरियल्स होते हैं जो हमें मतलब नेचर के द्वारा मिलते हैं, उन रॉ मटेरियल्स को एक तरह से क्या होता है कि उसको products of more value to people, जो रॉ मटेरियल्स होते हैं उसको एक प्रोडक्ट्स के रूप में और अधिक वैल्यूएबल बना लिया जाता है लोगों के द्वारा, ठीक है, लोगों के लिए, ठीक है। उसको चेंज कर कर उसको मतलब किसी प्रोसेस के द्वारा बहुत अधिक उसको वैल्यूएबल बना लिया जाता है। जैसे कि एक वुड होती है, वुड से मतलब पेपर बनाया जाता है, ठीक है। और पेपर से क्या होता है, नोटबुक बनता है, बुक्स बनती हैं, तो ये और भी ज़्यादा वैल्यूएबल हो जाती हैं, ठीक है। तो इसी तरह से लोगों के लिए ये बहुत ज़्यादा बहुमूल्य हो जाती है। As you have seen pulp was changed into paper and paper into a notebook, ठीक है। जैसे कि इसमें दिया हुआ है कि जो पल्प होती है वो पेपर में चेंज की जाती है और पेपर से क्या होता है उसको नोटबुक में चेंज कर लिया जाता है, ठीक है, नोटबुक बना ली जाती है। These represent the two stages of the manufacturing process, ठीक है। और ये जो टू स्टेजेस होती हैं मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस की, ये आपकी मतलब इसी को रिप्रेजेंट करती हैं एक तरह से, ठीक है। The paper made from pulp and cloth made from cotton have had value added to them at each stage of the manufacturing process. In this way the finished product has more value and utility than the raw materials that it is made from. देखिए जिसमें जिस तरह से जो पेपर होता है, ठीक है, पल्प से बनाया जाता है, इसी तरह से क्लॉथ होता है वो भी मतलब कॉटन से बनाया जाता है, ठीक है। कॉटन होती है वो इतनी एक तरह से रॉ मटेरियल होता है हमारे लिए, ठीक है, और वो इतनी वैल्यूएबल नहीं होती कॉटन। लेकिन जब उस कॉटन से हम बहुत शानदार एक तरह से बहुत अच्छा वैल्यूएबल क्लॉथ बना लेते हैं तो वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल हो जाता है, ठीक है। तो एक उसको किस तरह से बनाया जाता है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। In this way the finished product, और इस तरह से क्या होता है कि जो फाइनली प्रोडक्ट होता है, जो मतलब प्रोडक्ट कंप्लीट हो जाता है, हैज़ मोर वैल्यू, उसकी बहुत अधिक वैल्यू बढ़ जाती है, एंड यूटिलिटी, और उसकी यूटिलिटी भी बहुत बढ़ जाती है, उसकी उपयोगिता बहुत बढ़ जाती है, then the raw material, एक रॉ मटेरियल की अपेक्षा, ठीक है। That it is made from, ठीक है, जैसे कि ये बनाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा इंडस्ट्री। देखिए what is industry, industry क्या होती है, ठीक है। तो industry refers to an economic activity that is concern with production of goods, ठीक है। जैसे इंडस्ट्री होती है वो हमें हमारी किस पॉइंट को रेफर करती है, जैसे एन इकोनॉमिक एक्टिविटी, एक इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए रेफर करती है क्योंकि उससे बहुत अधिक प्रोडक्शन किया जाता है, ठीक है। That is concern with production of goods, जिससे गुड्स जो सामान होता है हमारा, जो हमारे यूज का सामान होता है उसका उससे मतलब प्रोडक्शन किया जाता है, एक्सट्रैक्शन किया जाता है ऑफ मिनरल्स, मिनरल्स का एक्सट्रैक्शन किया जाता है, मतलब मिनरल्स का उसमें यूज किया जाता है, और द प्रोविजंस ऑफ सर्विसेज, और उसमें क्या होता है इंडस्ट्री में सर्विसेज का भी बहुत अधिक यूजेज किया जाता है, ठीक है। Thus we have iron and steel industry, जैसे कि इसी प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो आयरन और स्टील इंडस्ट्री है, प्रोडक्शन ऑफ गुड्स, ठीक है, ये एक तरह से प्रोडक्शन ऑफ गुड्स है। कोल माइनिंग इंडस्ट्री है जिसमें को, कोल होता है उसकी माइनिंग की जाती है, एक्सट्रैक्शन ऑफ कोल, कोल का उसमें एक्सट्रैक्शन किया जाता है, खुदान किया जाता है, ठीक है। And tourism industry, service provider, जैसे कि टूरिज्म इंडस्ट्री होती है, ठीक है, उसमें क्या होता है कि तरह तरह की जो वहाँ के टूरिस्ट होते हैं उनके लिए सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है। तो ये सब इंडस्ट्री ही कहलाती हैं एक तरह से, ठीक है। अब देखिए जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज़। इंडस्ट्रीज़ को हम किस तरह से क्लासीफाइड कर सकते हैं, कौन-कौन से उसको बेस पर हम उससे क्लासीफाई कर सकते हैं, वर्गीकृत कर सकते हैं। तो इसमें हम नेक्स्ट देखेंगे, industries can be classified on the basis of raw materials, size and ownership. देखिए इंडस्ट्री को हम थ्री टाइप से क्लासीफाइड कर सकते हैं। कौन कौन से बेस पर, रॉ मटेरियल्स के बेस पर, साइज के बेस पर एंड ऑनरशिप के बेस पर। क्लियर। तो इसको वन बाय वन करके हम आगे डिस्कस करेंगे नेक्स्ट पॉइंट में। अगला पॉइंट है हमारा रॉ मटेरियल। देखिए रॉ मटेरियल्स के बेस पर इंडस्ट्रीज़ को किस तरह से क्लासीफाई किया जाता है। तो इंडस्ट्रीज़ में भी एग्रो बेस्ड, देखिए जो रॉ मटेरियल्स होते हैं उनमें इंडस्ट्रीज आपकी एग्रो बेस्ड हो सकती है, मतलब एग्रीकल्चर से जो भी हमारे रॉ मटेरियल्स इंडस्ट्री के लिए अवेलेबल होते हैं तो वो आपकी रॉ मटेरियल बेस्ड इंडस्ट्री होती है, ठीक है। जैसे कि मिनरल बेस्ड है, इसमें marine based and forest based depending on the type of raw materials they use, ठीक है। जैसे फॉरेस्ट से बहुत सारे ऐसे रॉ मटेरियल्स होते हैं जो हमारी इंडस्ट्री के लिए यूज होते हैं, तो इस तरह से हम रॉ मटेरियल के बेस पर इसको क्लासीफाइड कर सकते हैं। तो फर्स्टली है आपका एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री। देखिए एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज होती है वो किस टाइप की होती है, ठीक है। तो agro based industries use plant and animals. जो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री होती है वो प्लांट का यूज करती है, एनिमल्स का यूज किया जाता है उसमें, ठीक है। Based products as their raw materials. जो प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं उन पर बेस्ड जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं वो उसके रॉ मटेरियल्स के रूप में उसको मिलते हैं, ठीक है। फूड प्रोसेसिंग, इसमें जैसे कि फूड प्रोसेसिंग हो गई है, वेजिटेबल ऑयल हो गया, cotton textile, dairy products and leather industries are example of agro based industries. ये आपके एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ के एग्जाम्पल हैं। Vegetables oil, cotton textile, dairy products, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज। देखिए मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज कौन सी होती है, इसमें आपके आते हैं mineral based industries are primary industries, ठीक है। ये प्राइमरी इंडस्ट्रीज होती है that use mineral ores as their raw materials. इसमें जो रॉ मटेरियल्स होते हैं वो मिनरल्स बेस्ड होते हैं, ठीक है। The products of these industries feed other industries, और इसमें जो प्रोडक्ट्स होते हैं इस इंडस्ट्रीज, इन इंडस्ट्रीज़ के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो दूसरी इंडस्ट्रीज़ के लिए भी यूज में आते हैं, ठीक है। Iron made from iron ore, जैसे कि आयरन होता है वो किससे, आयरन ओर से बनाया जाता है, is the product of mineral based industries. तो ये जो प्रोडक्ट है आयरन का, ये मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग ही आएँगे, ठीक है। This is used as raw material for the manufacture of number of other products, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि ये जो रॉ मटेरियल्स होते हैं ये यूज किए जाते हैं फॉर the manufacture, manufacture के लिए of a number of other products, दूसरे प्रोडक्ट्स के लिए, ठीक है। सच एज हैवी मशीनरी, जैसे कि हैवी मशीनरी बनाने के लिए, जैसे जो आपका आयरन स्टील इंडस्ट्री होती है उसमें बहुत हैवी मशीनरी बनाई जाती है, मशीनरी होती हैं वो आयरन से ही बनती हैं मोस्टली, ठीक है। बिल्डिंग मटेरियल्स, जो बिल्डिंग मटेरियल्स होते हैं जैसे बिल्डिंग बनाने के लिए आपके आयरन की जो सरियाँ वगैरह होती हैं, ठीक है, या विंडो वगैरह होती हैं, वो भी आपकी इसी से आयरन से ही मोस्टली बनाई जाती हैं। एंड रेलवे कोचेज, और जो रेलवे कोचेज होते हैं जैसे कि रेलवे के जो आपके कंपार्टमेंट होते हैं ट्रेन के, वो सब इसी से मैन्युफैक्चर किए जाते हैं, ठीक है। मैराइन बेस्ड इंडस्ट्रीज, नेक्स्ट है आपकी मैराइन बेस्ड इंडस्ट्री। इसमें क्या होता है कि marine based industry use products from the sea and ocean as raw materials, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो मैराइन बेस्ड इंडस्ट्री होती है इसमें ऐसे प्रोडक्ट यूज किए जाते हैं जो सी और ओशियन से रॉ मटेरियल के रूप में आ, मिलते हैं, ठीक है। जो सी और ओशियन से, जो समुद्र से हमें रॉ मटेरियल मिलते हैं वो इसमें यूज किए जाते हैं मैराइन बेस्ड इंडस्ट्री में, ठीक है। इंडस्ट्रीज प्रोसेसिंग सी फूड, इसमें आपके जैसे कि सी फूड है और manufacturing fish oil, fish oil है, ठीक है। फिश से जो ऑयल बनाया जाता है वो इसमें यूज होता है। आर सम एग्जांपल्स, ये इसके एग्जांपल्स हैं मैराइन बेस्ड इंडस्ट्रीज़ के, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट है फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज़। देखिए फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज़ क्या होती है, इसमें क्या होता है कि forest based industries utilize forest produce. जो फॉरेस्ट से हमें जो भी प्रोड्यूस मिलते हैं रॉ मटेरियल्स के रूप में, वो फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज़ कहलाती हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि the industries associated with forest are pulp and paper, जैसे कि पल्प और पेपर हमें मतलब फॉरेस्ट से ही मिलता है, ठीक है। फार्मास्यूटिकल्स जो मतलब मेडिसिन वगैरह होती हैं वो भी हमें मोस्टली इससे मिलती हैं। फर्नीचर के लिए जो वुड होती है वो भी इसी से मिलती है। बिल्डिंग्स के लिए भी मतलब हमें इससे बहुत सारे रॉ मटेरियल्स मिलते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारा साइज़। ये तो हमारा था कि किस बेस पर मटेरियल्स के बेस पर इसको मतलब किया गया था, ठीक है, क्लासीफाइड किया गया था रॉ मटेरियल्स के बेस पर, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट हमारा साइज़। देखिए साइज़ के बेस पर इसको कैसे क्लासीफाइड किया जाता है, कैसे डिवाइड किया जाता है इंडस्ट्रीज़ के लिए, ठीक है। तो साइज़ में आपका आता है फर्स्ट है <clears throat> it refers to amount of capital invested, number of people employed and the volume of production. ये एक तरह से एक अमाउंट ऑफ कैपिटल इन्वेस्टेड। देखिए कैपिटल, कैपिटल किसे कहते हैं, what is capital? तो कैपिटल जैसे कि मान लिया एक कैपिटल हम उसको कह सकते हैं जो भी हमारा एक तरह से जो मनी होती है हमारी, ठीक है, वो किसी प्रोडक्शन वर्क में अगर इन्वेस्ट की हुई है तो वो हमारी कैपिटल हो जाती है, ठीक है, कैपिटल कहलाती है। किसी भी प्रोडक्शन वर्क में जो भी मतलब सर्विसेज हो गई या कोई भी मतलब मनी हो गई उसको यूज़ किया जाता है तो वो कैपिटल कहलाती है, ठीक है। तो amount of capital invested, number of people employed and the volume of production, ठीक है। साइज में क्या होता है कि जो प्रोडक्शन का वॉल्यूम है, जैसे कुछ इंडस्ट्रीज ऐसी होती हैं जिनमें बहुत अधिक प्रोडक्शन किया जाता है, ठीक है, तो उसका जो साइज़ होगा काफ़ी बड़ा होगा, लार्ज साइज इंडस्ट्रीज होगी वो, ठीक है। इसी तरह से इसमें हम डिस्कस करेंगे कि बेस्ड ऑन साइज, साइज के बेस्ड पर industries can be classified into small scale and large scale industries, ठीक है। साइज के अकॉर्डिंग हम इसको टू टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं, small scale industries and large scale industries, ठीक है। तो कॉटेज और household industries are a type of small scale industry where the products are manufactured by hand.
by the artisans. देखिए जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ होती हैं उसमें आपके कॉटेज और हाउस होल्ड इंडस्ट्री इसको कहते हैं, ठीक है। Are a type of small scale industry, जैसे जो घरों में जैसे छोटे छोटे वर्क वर्क होते रहते हैं, ठीक है। हाउस होल्ड इंडस्ट्री कहते हैं उसके लिए, कॉटेज कुटीर उद्योग कहते हैं जिनके लिए छोटे छोटे मतलब इंडस्ट्री होती हैं, उनमें छोटा छोटा वर्क होता रहता है। तो ये स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के एग्जाम्पल हैं, इनको स्मॉल स्केल इंडस्ट्री कहते हैं, ठीक है। Where the products are manufactured by hand, और जहाँ पर ये कोई भी प्रोडक्ट्स है वो बहुत बड़ी बड़ी मशीनों से नहीं उसका प्रोडक्शन किया जाता है। कोई भी मतलब गुड्स है, कोई सामान है, वो केवल हाथों के द्वारा ही मोस्टली तैयार किया जाता है, बाय the artisans, artisans के द्वारा, ठीक है। आर्टिसियंस के हैंडमेड प्रोडक्ट होते हैं इसमें एक तरह से, ठीक है। जैसे कि इसमें आ गया बास्केट वीविंग, टोकरी बुनना, ठीक है, pottery and other handicrafts are example of cottage industry. ये आपके कॉटेज इंडस्ट्री के एग्जाम्पल हैं, ठीक है, कुटीर उद्योगों के एग्जाम्पल हैं। Small scale industries use lesser amount of capital and technology are as compare to large scale industries that produce large volumes of products. देखिए इसमें क्या है कि जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज होती है, जब वो बहुत छोटे स्तर पर होती है, बहुत मतलब उसमें प्रोडक्शन होता है, वो भी एक स्मॉल स्केल पर ही होता है, बहुत कम होता है। तो इसमें क्या होता है कि इसके लिए बहुत कम कैपिटल की आवश्यकता होती है हमें, मतलब बहुत कम इन्वेस्ट करना पड़ता है हमें, पैसा जो है वो बहुत कम लगाना पड़ता है। और इसमें टेक्नोलॉजी की भी ज़्यादा आवश्यकता नहीं पड़ती, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं वो आपके हैंडमेड होते हैं, हाथों से ही तैयार किए जाते हैं। तो इसमें मशीनरी वगैरह होती हैं, उनका भी ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता है। अपनी छोटी छोटी मशीनें होती हैं, उनसे भी काम चलाया चलाया जा सकता है इसमें, ठीक है। तो produce large volume of products, इसमें जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो भी बहुत अधिक मात्रा में प्रोड्यूस नहीं किए जाते हैं, ठीक है। Investment of capital is higher and the technology used is superior in large scale industries. देखिए जो लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ होती हैं, जिनको हम बहुत बड़े बड़े उद्योग कहते हैं, बहुत बड़े बड़ी फैक्ट्रियाँ होती हैं हमारी, वो इस कैटेगरी में आती हैं लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ में, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि हमें बहुत अधिक इन्वेस्ट, कैपिटल इन्वेस्ट करनी पड़ती है, ठीक, बहुत अधिक मनी इन्वेस्ट करनी पड़ती है हायर लेवल पर। और इसमें टेक्नोलॉजी भी जो होती है हमारी, वो भी बहुत हाई लेवल की टेक्नोलॉजी यूज की जाती है, is superior in large scale industries, ठीक है। जैसे कि silk weaving and food processing industries are small scale industries, production of automobiles, ठीक है, जैसे कि ऑटोमोबाइल्स का प्रोडक्शन एंड हैवी मशीनरी, जो बड़ी बड़ी मशीन मशीनरी होती हैं, जैसे कि जो फैक्ट्रियों में बहुत बड़ी बड़ी मशीनें होती हैं या कोई ऑटोमोबाइल्स होते हैं, जो कार्स वगैरह होती हैं, बसेस होती हैं, ये इनका प्रोडक्शन किया जाता है, ठीक है। तो ये हमारी लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ के अंतर्गत ही आते हैं, क्लियर। तो आप समझ गए होंगे कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ किस टाइप की होती है और लार्ज स्केल इंडस्ट्री किस टाइप की होती है। लास्ट टाइप हमारा थर्ड है हमारा ऑनरशिप। देखिए ऑनरशिप के बेस पर जो हमारी इंडस्ट्रीज़ होती हैं वो उनको कैसे क्लासीफाइड किया गया है, ठीक है। तो ऑनरशिप के बेस पर industries can be classified into private sector, state own और पब्लिक सेक्टर। तो ऑनरशिप के आधार पर हम इसको प्राइवेट सेक्टर में क्लासीफाइड कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, स्टेट और पब्लिक सेक्टर में, जॉइंट सेक्टर में एंड कोऑपरेटिव कोऑपरेटिव सेक्टर में इसको क्लासीफाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्टली है हमारा प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज़। देखिए प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज़ क्या होती हैं, तो इसमें बताया कि private sector industries are owned and operated by individual और group of individuals. The public sector industries are owned and operated by the government. देखिए जो प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज़ होती हैं वो इंडिविजुअल होती हैं, किसी ग्रुप के द्वारा या किसी इंडिविजुअल किसी मतलब पर्सन के द्वारा वो एक तरह से चलाई जाती हैं, ठीक है। The public sector industries, जो पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज़ होती हैं वो किसके द्वारा ऑपरेट की जाती हैं, वो गवर्नमेंट के द्वारा ऑपरेट की जाती हैं, ठीक है। उन पर जो वो इंडस्ट्रीज जो चलाई जाती हैं वो गवर्नमेंट के द्वारा चलाई जाती हैं, such as Hindustan Aeronautics Limited, ठीक है, ये इंडस्ट्री है, ये आपकी एक गवर्नमेंट इंडस्ट्री है, ठीक है, इसको गवर्नमेंट रन करती है, क्लियर। नेक्स्ट है and Steel Authority of India Limited, ये भी आपकी गवर्नमेंट इंडस्ट्री है, ठीक है, इसको गवर्नमेंट ऑपरेट करती है, गवर्नमेंट के द्वारा इसको मतलब चलाया जाता है, ठीक है। जॉइंट सेक्टर इंडस्ट्रीज, नेक्स्ट है हमारी जॉइंट सेक्टर इंडस्ट्रीज। देखिए जॉइंट सेक्टर इंडस्ट्रीज क्या होती है, joint sector industries are Owned and operated by the state and individuals और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स। देखिए जो जॉइंट सेक्टर इंडस्ट्रीज होती हैं वो क्या होती हैं कि या तो स्टेट के द्वारा ऑपरेट की जाती हैं या फिर स्टेट और इंडिविजुअल दोनों के द्वारा मतलब उसको ऑपरेट किया जाता है। जैसे कि मारुति उद्योग लिमिटेड है, ठीक है, मारुति उद्योग लिमिटेड है, ये इसका एक एग्जाम्पल है जॉइंट सेक्टर इंडस्ट्रीज़ का। क्लियर। नेक्स्ट है हमारा कोऑपरेटिव सेक्टर। कोऑपरेटिव सेक्टर क्या होता है? Cooperative sector industries are owned and operated by the producers और सप्लायर्स ऑफ रॉ मटेरियल्स। देखिए जो रॉ मटेरियल्स के सप्लायर्स होते हैं, प्रोड्यूसर्स होते हैं, उनके द्वारा ये ऑपरेट की जाती हैं। ये इस टाइप की जो कोऑपरेटिव सेक्टर इंडस्ट्रीज़ होती हैं वो उनके द्वारा ऑपरेट की जाती हैं, ठीक है। जो वर्कर्स होते हैं या वो दोनों के द्वारा, ठीक है, जो रॉ मटेरियल सप्लायर्स होते हैं या प्रोड्यूसर्स होते हैं, ठीक है, या जो उसके वर्कर्स होते हैं, इनके द्वारा इसको ऑपरेट किया जाता है। आनंद, जैसे कि आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड, जो Anand milk union limited industry है, ये आपकी कोऑपरेटिव सेक्टर की इंडस्ट्री है, ठीक है। And Sudha dairy are a success stories of a cooperative venture. Clear. तो ये इसके एग्जाम्पल हैं कोऑपरेटिव सेक्टर इंडस्ट्रीज़ के। Now come to next point. देखिए नेक्स्ट पॉइंट है हमारा factors affecting location of industries. देखिए जो इंडस्ट्रीज़ की लोकेशन होती है उसको कौन-कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिनका उस पर उन पर इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो इसके बारे में हम इस पैरा में डिस्कस करेंगे। तो इसमें बताया कि the factors affecting the location of industries are the availability of raw material, land, water, labour, power, capital, transport and market. देखिए जो <clears throat> एक तरह से लोक इंडस्ट्रीज़ की जो लोकेशन होती है उस पर कौन-कौन से फैक्टर्स अफेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटेरियल। जैसे मान लीजिए इंडस्ट्रीज़ हमें हमेशा ऐसी जगह पर ही इस्टेब्लिश करनी चाहिए, ऐसी जगह पर ही सेटअप करनी चाहिए जहाँ पर उसके लिए रॉ मटेरियल्स अवेलेबल हो सके, ठीक है। अगर मान लीजिए हमने इंडस्ट्री ऐसी जगह लगा दी कि जहाँ पर जो रॉ मटेरियल्स है वो उसके लिए अवेलेबल ही नहीं हो पा रहा है, तो उसको हम कैसे वहाँ पर चला सकते हैं, कैसे ऑपरेट कर सकते हैं उसके लिए। या मतलब रॉ मटेरियल मिल रहा है तो वो हमें इतनी दूर से लाना पड़ रहा है कि उसमें बहुत ज़्यादा हमारा लाने में ही, ट्रांसपोर्टेड में ही बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट हो जा रहा है, तो उससे जो प्रोडक्शन हो रहा है वो हमारा उस हिसाब से सेल नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे में क्या होता है कि जो रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी है उसके अकॉर्डिंग हमें इसको इस्टेब्लिश करना चाहिए, सेटअप करना चाहिए, ठीक है। लैंड, लैंड के अकॉर्डिंग, ठीक है। वाटर, वाटर का भी एक तरह से होता है, मान लीजिए इंडस्ट्री, कुछ इंडस्ट्रीज होती हैं जिनमें वाटर की बहुत अधिक आवश्यकता पड़ती है और हम ऐसी जगह उसको अगर सेटअप करते हैं कि जहाँ पर वाटर बिल्कुल अवेलेबल नहीं हो पा रहा। नेक्स्ट है labour, labour is main factor. एक तरह से लेबर है वो बहुत ज़्यादा मतलब इस पर इफ़ेक्ट डालती है। मान लीजिए इंडस्ट्रीज तो लगा ली, उसको मशीन्स वगैरह का यूज़ भी कर रहे हैं हम उसमें, लेकिन उन मशीन को चलान चलाने के लिए भी तो हमें लेबर की आवश्यकता पड़ती है। तो लेबर भी इस पर बहुत अधिक इफ़ेक्ट डालती है। अगर लेबर, जो लेबर है वो हमें अवेलेबल नहीं हो पा रही है तब भी हम उसको ठीक से नहीं चला सकते हैं, ठीक है। पावर, पावर जैसे कि इलेक्ट्रिक पावर है वो भी उसके लिए भी कैपिटल है, ट्रांसपोर्ट एंड मार्केट। अब मान लीजिए बहुत अधिक प्रोडक्शन हो गया है हमारे, हमने किसी गुड्स का, किसी सामान का बहुत अधिक प्रोडक्शन कर लिया इंडस्ट्री में, लेकिन उसकी मार्केट ही नहीं है, मार्केट में वो सेल ही नहीं हो पा रहा है, तो क्या होगा कि जो हमारा एक तरह से प्रोडक्ट्स होंगे वो सब बेकार होने लगेंगे, वेस्ट होने लगेंगे। तो ऐसी जगह हमें मतलब जहाँ पर उसकी हम जो भी प्रोडक्शन कर रहे हैं उसकी मार्केट भी होनी चाहिए, ठीक है। अगर मार्केट नहीं है तब भी इस हमारी इंडस्ट्रीज़ पर बहुत अधिक इसका इफ़ेक्ट पड़ता है, ठीक है। Industries are situate situated where some some or all of these factors are easily available, ठीक है। हमें इंडस्ट्रीज ऐसी जगह सिचुएटेड करनी चाहिए, ऐसी जगह स्थापित करनी चाहिए जहाँ पर हमें ये सभी जो भी फैक्टर्स हैं ये हमें बहुत आसानी से अवेलेबल हो जाएं, ठीक है। Sometimes the government provides incentives like subsidise power, lower transport cost and other infrastructure so that industries may be located in backward areas, ठीक है। और कभी-कभी क्या होता है कि जो गवर्नमेंट होती है वो हमें एक तरह से पावर के लिए सब्सिडी भी प्रोवाइड कराती है, लोअर ट्रांसपोर्ट कॉस्ट हमें प्रोवाइड कराती है, और जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर्स होते हैं, ठीक है, सो that industries may be located in backward areas, ठीक है। जो बैकवर्ड एरियाज होते हैं उनमें हम इसको लोकेट कर सकते हैं, ठीक है। Industrialisation often leads to development and growth of towns and cities, ठीक है। तो जो इंडस्ट औद्योगिकरण है एक तरह से वो डेवलपमेंट करता है and growth of towns and cities, और वो टाउन्स और सिटीज़ की बहुत अधिक ग्रोथ करता है। क्लियर।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारा इंडस्ट्रियल सिस्टम, इंडस्ट्रियल सिस्टम, ठीक है। तो इस पॉइंट को हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो लेक्चर भी काफ़ी लेंदी हो जाएगा और इस वीडियो लेक्चर में बस इतना ही। Thank you students.